मेडिसिन का दुकान चला रहे हैं, मेडिसिन का होलसेल हो रिटेल हो जो भी चला रहे हो, मेडिसिन का आप काम कर रहे हैं। उसके बाद जो है आप अगर रूरल हेल्थ वर्कर हैं, रूरल हेल्थ वर्कर हैं, ग्रामीण चिकित्सक, ग्रामीण स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं। उसके बाद अगर आप किसी कंपनीज में, अगर आप किसी कंपनीज में, फैक्ट्रीज में एज ए सुपरवाइज़र या मैनेजर के तौर पर कार्यरत हैं, कार्य कर रहे हैं। उसके बाद <clears throat> ग्रामीण चिकित्सक हम बोल दी किसी प्राइवेट किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में आप एज ए वार्ड बॉय के तौर पे काम कर रहे हैं या किसी असिस्टेंट के तौर पे कार्यरत हैं, तो ये अगर आप इस चीज़ से जुड़े हुए हैं या आप डायरेक्टली जुड़े हुए हैं, इनडायरेक्टली आप जुड़ना चाह रहे हैं या जुड़े हुए हैं, तो आपके लिए यह कोर्स काफ़ी इम्पोर्टेंट है, जो कोर्स के बारे में हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। और कोई कोर्स कुछ नया नहीं है, 2020 में Ignou के द्वारा ये लॉन्च किया गया, काफ़ी पॉपुलर कोर्स है। और यूट्यूब के हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो PR BIO CLASSES पे रुपेश सर पहला ऐसा शख्स होंगे जो इस कोर्स को बढ़ावा दे रहे हैं पूरे इंडिया लेवल पे। और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने 2020 में, 2021 में तो ये जैसे लगता है कि इसमें बूम आ गया, अलग अलग स्टेट्स में इसमें एडमिशन लेने की होड़ लगी हुई है। और हो भी क्यों नहीं, कोर्स है भी बहुत popular. Certificate in first aid का हमने अपना टारगेट ग्रुप बता दिया। अगर आप मेडिसिन के किसी भी रूप से जुड़े हुए हों, थोक विक्रेता हैं या एजेंसी हैं, रिटेल हैं, आप रूरल हेल्थ वर्कर हैं या कंपनीज फैक्ट्री में सुपरवाइजर मैनेजर हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल में आप असिस्टेंट के तौर पर हैं, डॉक्टर्स के कंपाउंडर्स हैं, चाहे आप सर्जन हो या फिजिशियन हो, या आप किसी स्कूल के या आप किसी स्कूल या कॉलेज के Science Teachers हैं, Science Teachers हैं आप, या किसी लैब, इसी में लैब असिस्टेंट के तौर पर, लेबोरेटरी असिस्टेंट के काम में काम कर रहे हैं स्कूल कॉलेज के, तो ये सब टारगेट ग्रुप्स में अगर किसी में भी आ रहे हैं तो आपके लिए certificate in first aid group का जो कोर्स है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट हो सकता है। ठीक है, क्यों हो सकता है हम आपको बता दें कि ये जो मेडिसिन जो सेल करते हैं तो उसके पास तो एक जो है बी फार्मेसी या डी फार्मासिस्ट किए हुए लोग रहते ही हैं। इसके अलावा जो उसके अधीन जो वर्क करते हैं उसको फर्स्ट एड की अगर जानकारी रहेगी तो उसको मेडिकल साइंस की Ignou के द्वारा जो आपको सिक्स मंथ्स ये करवाया जाएगा, Ignou का ये जो कोर्स है वो सिक्स मंथ्स का है, ये सिक्स मंथ्स का कोर्स है। फीस बहुत कम है, मात्र तीन हज़ार रुपया आपको फीस लगेंगे और दो सौ रुपया रजिस्ट्रेशन चार्ज, यानी कि बत्तीस सौ रुपया में आपका एडमिशन रजिस्ट्रेशन साथ ही हो जाएगा। इसमें बुक्स भी आपको घर पर ही आ जाएंगे।
इंग्लिश मीडियम में आपको बुक्स मिलेगा इसमें, किसमें, इंग्लिश मीडियम में, ये आपको ध्यान रखना है, इंग्लिश मीडियम में ये बुक्स मिलेंगे आपको। तो ये बता रहे थे हम कि ये जो टारगेट ग्रुप है, चाहे वो रूरल हेल्थ वर्कर हो, ग्रामीण चिकित्सक हैं, आपके पास कोई डिग्री हो या नहीं हो तो भी चलेगा, आप दोनों ही केस में ये कोर्स कर सकते हैं। कंपनी फैक्ट्री में किसी भी आपातकालीन स्थिति के लिए इमरजेंसी केयर किसी कहीं भी हो सकता है। आप मेडिसिन सेल कर रहे हैं, अगल बगल में कोई घटना घट जाती है, अगर आप जानते हैं फर्स्ट एड कर सकते हैं तो आप कर सकते हैं। रूरल हेल्थ वर्कर उसी काम के लिए है, ये है। कंपनी फैक्ट्री में भी कभी कभार जब जहाँ बड़ी संख्या में वर्कर काम कर रहे होते हैं, मशीनरी काम होता है, किसी के साथ भी कुछ इमरजेंसी हो सकता है, कोई भी हादसा हो सकता है, तो वहाँ पे जो सुपरवाइजर या Manager रहेंगे तो ये फर्स्ट एड करने के बाद वहाँ पे क्या होगा कि आप अच्छे से कोई भी इमरजेंसी केयर को आप डील कर सकते हैं। हो सकता है किसी को अचानक बीपी बढ़ गया हो, हार्ट अटैक आ गया हो, मशीनरी काम जहाँ चल रहा है बड़ी संख्या में वहाँ पे कोई कट फट गया हो, गिर गया हो, कोई भी चीज़ हो सकता है, कोई हादसा हो गया, तो आप वहाँ पे भी आप फर्स्ट एड कर सकते हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल में तो होता ही है ये सब काम इमरजेंसी केयर के लिए। तो अगर आपके पास कोई डिग्री नहीं है और आप नॉलेज को बढ़ाना चाह रहे हैं, कोई आपको यह नहीं कि नहीं आप विदाउट डिग्री होल्डर्स आप काम कर रहे हैं, बिना किसी सर्टिफिकेट के आप काम कर रहे हैं, तो ये चीज़ों से अगर आप जूझ रहे हैं तो आपके लिए कोर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्कूल कॉलेज में जहाँ बड़ी संख्या में चार हज़ार, पाँच हज़ार, सात हज़ार, पंद्रह सौ बच्चे वहाँ पे काम कर रहे हैं, पढ़ रहे होते हैं, टीचर्स वहाँ पे रहते हैं, स्टाफ्स अंडर रहते हैं, तो वहाँ पे Science Teacher को फर्स्ट एड इसलिए कर लेना चाहिए कि कोई भी इमरजेंसी में आ, किसी बच्चे के साथ, किसी टीचर्स के साथ कोई भी अनहोनी अगर हो जाती है, तो अगर आप फर्स्ट एड किए हुए हैं, आपको सारी बारीकी पता है, तो आप वहाँ पे कोई बड़ी जो है हादसा को टाल सकते हैं और तुरंत में आप क्विक एक्शन लेके आप जो है हॉस्पिटल या डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं, कोई बड़ी हादसा नहीं होगी। तो <clears throat> जान किसी की नहीं जाए, जान बच जाए, और आपका मुख्य उद्देश्य यही होता है इस कोर्स का। इस कोर्स फर्स्ट एड प्रोवाइडर का जो है प्राथमिक उपचार जो कार्यकर्ता होता है उसका मुख्य ध्येय यही होता है कि हम किसी की जान को बचा लें और उसको तुरंत जो है हॉस्पिटल में पहुंचाए। तो ये जो टारगेट ग्रुप है सभी के लिए ये कोर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद अब आपके मन में आ रहा होगा कि ये कोर्स कर लेने के बाद हमारा आगे क्या क्या होगा। तो देखिए इसमें आपको दो बुकलेट्स मिलते हैं, आपको एक बुक, दो बुक्स लेट मिलेंगे। पहला का जो है वो बेसिक्स ऑफ फर्स्ट एड मिलेंगे आपको, बेसिक्स ऑफ फर्स्ट एड, ठीक है। और ये थ्योरी पेपर है, ये थ्योरी पेपर है। और दूसरा जो इसमें आपको मिलेंगे वो प्रैक्टिकल से रिलेटेड मिलेंगे आपको, practical skills of first aid, skills of first aid, इसमें स्किल्स ऑफ फर्स्ट एड ये <clears throat> कुल 16 क्रेडिट के इसमें प्रोग्राम्स होते हैं, 16 क्रेडिट्स आपको पढ़ने होते हैं इसमें। और आपके आप जिस स्टेट से बिलोंग कर रहे हैं स्टेट के रीजनल सेंटर से पता कीजिए, आपके शहर में आप इसका स्टडी सेंटर कहीं ना कहीं होगा। ऐसे भी आप जब एडमिशन करने जाइएगा तो आपको पता चल जाएगा कितने सारे स्टडी सेंटर कहाँ कहाँ पे कार्यरत कर रहे हैं। बिहार के दृष्टिकोण से पटना में इसका स्टडी सेंटर है, तो वहाँ पे आपका सारा चीज़ होगा। अब कोई स्टूडेंट्स इसमें एडमिशन ले लेता है तो ये बुक्स मिल जाने के बाद आप में दो प्रक्रिया करनी होती है। पहला तो आपको असाइनमेंट्स जमा करना होता है, आपको तय समय में इंफॉर्मेशन मिल जाती है आपके वेबसाइट पर, तो वहाँ पे असाइनमेंट जमा करना पड़ेगा। कुछ प्रैक्टिकल होती है, प्रैक्टिकल ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों हो सकता है, और वो प्रैक्टिकल आपको अटेंड करना ही पड़ेगा। अब <clears throat> बात आएगी कि सर इसमें पढ़ना क्या होता है। ये बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं सर कि पढ़ना क्या होता है। देखिए फर्स्ट एड है तो फर्स्ट एड में जो जो कॉमन सी बात आ जाती है वो ये कि आपको हाई बीपी वाले को कैसे तुरंत मैनेजमेंट करना है, लो बीपी वाले को मैनेजमेंट करना है, किसी को अचानक हार्ट अटैक आ गया तो जो है कैसे उसको मैनेज करना है। उसके बाद कोई पानी में डूब गया था उसको निकाला गया है, अगर वो चल है संभावना है तो उसको फिर कैसे मैनेज कीजिएगा। अचानक आग लग गई, उससे कोई व्यक्ति झुलस गया है तो उससे आप क्या कर सकते हैं। किसी को इलेक्ट्रिक शॉक लग गया, बिजली लग, करंट लग गया तो फिर आप कैसे उसका मैनेजमेंट कर सकते हैं। उसके बाद बहुत सारे, कोई गाड़ी से एक्सीडेंट हो गया, अचानक से ब्लीडिंग हो रहा है, फ्रैक्चर हो गया तो आप कैसे उसको ट्रीट कीजिएगा। तो ऐसा ही प्राथमिक उपचार फर्स्ट एड मतलब कि क्विक आप वहाँ पे क्विक पहुँचिए, क्विक रिस्पॉन्स दीजिए, और अगर आपके दायरे में वो परेशानी आ रही है तो आप हाथ लगाइए, आप फर्स्ट एड कीजिए, आप उसको जोखिम को, उसके रिस्क फैक्टर को जो जान नहीं जाए इसको समझते हुए उसको जो आपका फर्स्ट एड है वो कीजिए और उसको रेफ़र कीजिए, जो नियरेस्ट हॉस्पिटल है, नियरेस्ट जो एक्सपर्ट है वहाँ पे आप भेज दीजिए, हो सके तो आप भी जा सकते हैं। ये इसका मेन ध्येय है। अब <clears throat> अगर आप फर्स्ट एड प्रोवाइडर हैं, आप ग्रामीण गांव में कार्यरत हैं, तो एक ऑफिस तो आप बनाइएगा ही, एक ऑफिस दे दीजिए वहाँ पे, आप अपना नाम मोबाइल नंबर दे दीजिए, प्राथमिक उपचार कार्यकर्ता, आप first aid provider Amuk Kumar, mobile number इतना, 24 घंटा सेवा, 24 घंटा आप इमरजेंसी पर रहिएगा। और उसके बाद जो एक ऑफिस तो आपको इसलिए होना चाहिए कि लोग कम से कम अगल बगल की कोई ऐसा इमरजेंसी में रहे तो आपके पास आ सकते हैं, नहीं तो आपको वो कहाँ कहाँ घूमेंगे, क्योंकि आप तो बाइक लेके घूमते रहेंगे। ये उनके लिए जो ग्रामीण क्षेत्र में कार्यरत हैं। बाकी school level, college level, private hospital, company, factory और मेडिसिन वाले तो एक जगह फिक्स्ड ही रहेंगे। तो ये सारे चीज़ों को समझते हुए कैलकुलेशन यह है कि अगर आप इन समुदाय से आते हैं और अगर आप FirstAidCourse करना चाह रहे हैं, अन्य किसी इंस्टीट्यूशन में नहीं जाना चाह रहे हैं, तो Ignou is the best option for you for taking admission into CFAID course, certificate in first aid course, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स है। सरकारी, गैर सरकारी, निजी, हर जगह के सरकार नौकरियों में यह मान्य है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी है या इंडिया ही नहीं, इंडिया से बाहर भी आप कहीं भी जाइएगा तो इस कोर्स से आप बहुत कुछ कर सकते हैं। तो I hope कि ये वीडियो छोटा सा ही सही, लेकिन आपके लिए काफ़ी नॉलेजेबल रहा होगा।